वेल दोस्तों आज की न्यूज़ Redmi Note 5 Pro users के लिए निकल गया आ रही है Redmi Note 5 Pro users को MIUI 10.0.4.0 का stable update rollout होना शुरू हो गया है फिलाल ये stable beta testing के लिए rollout किया गया है यानि कुछ लोगों कोई update मिल रहा है कुछ लोगों कोई update नहीं मिला है मतलब यह की 100% में से 5% लोगों को ये update अभी rollout किया गया है तो अगर आप lucky हैं तो आपको ये update मिल गया होगा आप अपना update आजा की चेक कर सकते हैं अगर वहाँ पे आपको ये update आया होगा तो इसको update कर दीजिए और उसके आपने feedback दीजिए के किस तरह से update आया है किसमें कोई bug है या नहीं है आप feedback देख सकते हैं forum के उपर जाके फिलाल हम बात करते हैं इस update में का कुछ interesting features होने वाले है क्या कुछ हमें नया देखने को मिल जाता है हाला कि मैंने इसको उपर एक full review के उपर वीडियो बनाई है वो आप जाके चेक कर सकते हैं या मैं कार्ट में लिंक दे देता हूं उसका तो फिलाल हम बात करते हैं कुछ interesting features के उपर देखिए इस update में आपको कई सारे interesting features देखने को मिल जाते हैं आप अगर अपनी गैलरी में जाते हैं गैलरी में जाने माता कोई भी photo delete करते हैं तो आपको एक Alexa sound देखने को मिलता होगा अगर आपनी नहीं मिलता है तो आप अपनी mobile settings में जाए settings में जाते हैं तो वहाँ पर आपको scroll down करते हैं आपको सबसे last option मिलेगा delete sound का तो अगर enable कर देते हैं उसके बाद में कोई भी photo delete करते हैं गैलरी में जाके तो आपको एक select sound देखने को मिल जाएगा तो एक option भी नया हमार सामने कर दिया गया है जो कि एक अच्छी बात है शामने की तरफ से हमें नयना option देखने को मिल रहे हैं उसके अपडेट आज आज आएगा तब आपके लिए एक इंट्रस्टिंग वीडियो जरूर से लिके आऊंगा उसमा हमको hidden feature के आपर वीडियो बताऊंगा तो इसमें क्या कुछ hidden features आएगा अब दब जाना चाहिए तो फिराद इस वीडियो में रहता है था मैं मेलका उपको अगले एक्साइटिंग वीडियो में बताऊंगे लिए जय हैं बनने वात रहों